भारत ने Maldives को चावल निर्यात करने पर रोक लगा दी है। ये फैसला Maldives के नए शासन द्वारा चीनी जासूसी जहाज को बंदरगाह में खड़ा करने की इजाज़त के बाद आया है। इस घटना को भारत की सुरक्षा में खुली छेड़छाड़ और विश्वासघात के रूप में देखा जा रहा है। भारत और Maldives के बीच दशकों का गहरा रिश्ता रहा है। हमने प्राकृतिक आपदाओं में उनका साथ दिया, आर्थिक मदद की और यहाँ तक कि तख्तापलट के प्रयास को भी विफल करने में उनकी सहायता की। लेकिन हाल ही में चीज़ें बदल गई हैं। Maldives सरकार का अपने बंदरगाहों पर चीनी जासूसी जहाज को लंगर डालने की अनुमति देना भारत के लिए गंभीर चिंता का विषय बन गया है। इसे भारत की सुरक्षा चिंताओं की स्पष्ट अवहेलना और भरोसे की धोखाधड़ी के रूप में देखा जा रहा है। चीनी जासूसी जहाज को Maldives के बंदरगाह में अनुमति देना भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए सीधा खतरा है। भारत इसे अपनी पीठ में छुरा घोंपने जैसा मान रहा है। यही वजह है कि चावल निर्यात पर रोक लगाया गया है। ये सिर्फ आर्थिक प्रतिबंध नहीं, बल्कि एक स्पष्ट संदेश है। चावल का प्रतिबंध तो सिर्फ पहला कदम है। अगर Maldives सरकार ने अपना रुख नहीं बदला तो भारत ने और कड़े कदम उठाने का संकेत दिया है। इसमें राजनयिक बहिष्कार से लेकर आर्थिक प्रतिबंध तक कुछ भी शामिल हो सकता है। अब गेंद Maldives के पाले में है। भारत Maldives की इस स्थिति पर आपके क्या विचार हैं? क्या आपको लगता है कि चावल का प्रतिबंध जायज़ है? आइए नीचे कमेंट्स में चर्चा करें। लाइक और शेयर करना न भूलें और मैं अगले वीडियो में आपसे मिलूं।